Learn easy. Subscribe Learn Easy channel. Hello kids, welcome to learn easy channel. आज की कक्षा में हम सीखेंगे द्विगु समास। तो चलिए शुरू करें।
बच्चों, आज हम द्विगु समास के बारे में पढ़ेंगे। तो देखें द्विगु समास की परिभाषा क्या होती है। वह समास जिसका पहला पद संख्यावाचक विशेषण होता है तथा समस्त पद किसी समूह या फिर किसी समाहार का बोध कराता है। अब इसमें ध्यान रखने योग्य बात यह है कि पहला पद जो है वो संख्यावाचक विशेषण होता है। संख्यावाचक मतलब किसी नंबर का बोध कराता है, किसी संख्या का बोध कराता है। और जो समस्त पद होता है वो किसी समूह का या फिर किसी समाहार का बोध कराता है। समाहार का अर्थ है यहाँ पर किसी मिलाप या फिर संग्रह, इनका बोध कराता है, उसे द्विगु समास कहते हैं। आइए उदाहरण द्वारा आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। जैसे यहाँ लिखा है दो पहर। अब दो पहर जो है ये हमारा समस्त पद है। अब इसमें दो शब्द जो है हमारा, अब यहाँ देखिए दो जो है ये हम संख्या है, और यहाँ पर शताब्दी में शत जो है क्या है, ये सौ हंड्रेड वर्ड नंबर है हमारा, संख्या है। तो इसीलिए यहाँ पर ये जो पहला शब्द होता है, पहला पद जो है इसमें वो संख्या का बोध कराता है हमेशा द्विगु समास में। ये हमें हमेशा ध्यान रखना है। जहाँ पर भी जिस समास में हमें संख्या का बोध हो रहा हो सबसे पहले, तो वो द्विगु समास कहलाएगा। और जो समस्त पद, जो पूरा पद है वो क्या कहलाता है, पूरा पद हमें जैसे दो पहर, दो पहरों का समाहार, जहाँ पे दो पहर मिल रहे हैं, उनका मिलाप हो रहा है दो पहरों का, तो उसे दो पहर कहते हैं। शताब्दी, दो शताब्दी का अर्थ है सौ वर्षों का समूह। सौ वर्ष वर्ष जब एक साथ होते हैं तो उसको क्या कहते हैं, उसको सौ वर्षों का समूह यानी शताब्दी कहा जाता है। तो आइए अब मैं आपको और अच्छे से कुछ और उदाहरणों द्वारा समझाती हूँ। चौराहा, चौराहा का अर्थ है चार राहों का समूह। चार राहों, अब यहाँ देखिए चार राहों का समूह, चार रास्तों का समूह, तो ये चौराहा शब्द जो है हमारा समस्त पद कहलाएगा। त्रिकोण, तीन कोनों का समूह। अब इसमें त्रिकोण जो है ये हमारा संख्यावाचक है, संख्या बताई जा रही है तीन, तो इसीलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। तिरंगा, तीन रंगों का समूह। इसमें तिरंगा में तीन शब्द जो है हमारा संख्यावाचक विशेषण आ रहा है, इसीलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। चार पाई, जिसका अर्थ है चार पैरों का समूह। इसमें पहला शब्द देखिए, पहला पद चार है और ये हमारा संख्यावाचक विशेषण है, तो इसीलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा।
नवरत्न, नौ रत्नों का समूह। अब यहाँ पे देखिए नव, नव का अर्थ है यहाँ पे नौ, तो नौ हमारा जो है वो संख्यावाचक है, तो इसीलिए यहाँ पर जो है ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। नवरात्र, नौ रात्रियों का समूह। अब यहाँ पे नौ शब्द जो है हमारा संख्या में है, इसीलिए ये संख्यावाचक विशेषण है और ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। अठन्नी, आठ आनों का समूह, इसमें आठ शब्द जो है हमारा ये संख्यावाचक है और इसीलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा। तो बच्चों हमेशा ये ध्यान रखना कि द्विगु समास जो भी होगा, द्विगु समास के अंतर्गत जो पहला पद है वो हमारा वो संख्या में ही होगा, नंबर में होगा, तो वो द्विगु समास कहलाएगा। अब आगे और उदाहरण देखें, जैसे चौमासा, चार मासों का समूह, तिमाही, तीन मासों का समूह, सप्ताह, सात दिनों का समूह, पंचतंत्र, पांच तंत्रों का समूह। अब यहाँ देखिए सारे शब्द जो हैं इनके आगे का पहला पद जो है ये सारा अंकों में है, संख्या में है, इसीलिए ये द्विगु समास के अंतर्गत आते हैं। बच्चों अब तो आपको समझ आ गया होगा कि द्विगु समास किसे कहते हैं। वह समास जिसका पहला पद संख्यावाचक विशेषण होता है तथा समस्त पद किसी समूह या फिर किसी समाहार का बोध कराता है, उसे द्विगु समास कहते हैं। तो चलिए बच्चों आज की कक्षा में इतना ही, अगली कक्षा में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye।
Learn easy. Subscribe Learn Easy channel.